सब्सक्राइब कीजिए हेलफुल रासा चैनल को और इस बेल आइकन को दबाईए ऐसे हेलफुल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो एन वेलकम फ्रेंट हेलफुल रासा चैनल मैं आपको बहुत दोस्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं लेकर आया हूँ IRCTC से रिलेटट तीन लेटेस्ट अपडेट के बारे में तो क्या कुछ है लेटेस्ट अपडेट तीनों लेटेस्ट अपडेट के बारे में जानने के लिए ये वीडियो लास तक देखते रहेगा आपके लिए काफी helpful होने वाला है दोस्तों आगे बनने से पहले मैं एक request एक गुजारिश करूँगा आप वीडियो को देख लेते हैं लेकिं वीडियो को लाइक नहीं करते हैं तो प्लीज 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 एक लाइक जरूर कर दियेगा और ऐसे ही helpful वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत बूलियेगा दोस्तों चैनल को subscribe कर लेंगे आपको आगे भी ऐसे ही helpful वीडियो मिलते रहेंगे तो दोस्तों सबसे पहली news निकल कर आ रही जैसे ही 11.23 लोगोंने IRCTC की वेबसाइट कोला ततकाल टिकट बुक करने के लिए तो उनके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आया 11 बजे सिले करके 12 बजे तक कोई भी टिकट बुक ही नहीं हो पाए और ना कोई टिकट कैंसल हो पाए तो दोस्तो ऐसी समस्या क्या आपके साथ भी आई कमेंट में ज़रूर बताईएगा अगर आई हो तो और साथी साथ जो टिकट 11 बजे बुक होने थे ततकाल के वो मैंने 12 बजे तक देखा ओपें रहे 12 बजे तक खुले रहे जैसे ही साइट फिर से ओपें होती है तो वहाँ पर सारे टिकट भरे होई दिखा रहे थे दोस्तो दूसरा लेटेस्ट अपडेट निकल करा रहा है वो यह कि जब IRCTC की वेबसाइट पर आप विजिट करेंगे अलर्ट वाले आप्शन पर जाएंगे इस्पेशल ट्रेन वाले आप्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगी कुछ और इस्पेशल ट्रेन जो की चलाएगे यह दीपा वली और छट पूजा की वज़े से तो आप जाएए यहाँ पर ट्रेन नंबर देखिए वहाँ पर जाकर आप booking स्टार्ट कर सकते हैं तीसरा latest update जो निकल कर आ रहा है वो यह है कि IRCTC का जो rail connect app है उसका interface चेंज कर दिया गया हाला कि कोई भी function या कोई भी option में changing नहीं की गई है सब कुछ आपको वैसे ही मिल जाएगा लेकिन IRCTC का जब rail connect app अपडेट करेंगे तो आपको इस तरह का interface नज़र आएगा दोस्तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रू बताएगा अच्छा लगो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दियेगा साथ इसाथ चैनल के साथ जुने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा थेंक्यू सो मच फॉर वाचिंग